सत्ता के गलियारे में एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारे साथ है समाजवादी पार्टी के महासचिव और प्रवक्ता मोहन सिंह जी। अमर सिंह के पार्टी से बाहर जाने के बाद आपने कहा था कि समाजवादी पार्टी को अपनी समाजवादी छवि बनाने के लिए कुछ समय चाहिए। अब आपको लगता है कि ये समय पूरा हो गया है, समाजवादी छवि बरकरार है समाजवादी पार्टी की?
मेरे ख्याल से पा गई, क्योंकि जो समर्पित लोग हैं नीचे स्तर पर और मध्यम श्रेणी में, वो सभी लोग समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए और बड़ी तेज़ी से इसका विकास हो रहा है। वो दिखलाई पड़ेगा जब कभी भी उत्तर प्रदेश के अंदर चुनाव होंगे तो समाजवादी पार्टी की ताकत का एहसास लोगों को अपने आप हो जाए।
क्या समाजवादी पार्टी अपने पुराने धुरंधरों जैसे राज बब्बर और बेनी प्रसाद वर्मा को वापस लाने की कोशिश कर रही है या करेगी?
देखिए, इसके पहले भी बहुत सारे लोग जा चुके हैं। यह कोई अंतिम व्यक्ति नहीं है जो समाजवादी आंदोलन को छोड़कर गए हो। समाजवादी आंदोलन एक धारा है और इस धारा में लोग आते रहते जाते रहते हैं, लेकिन धारा का प्रवाह कभी रुका नहीं। यदि आप आज़ादी के बाद जब से समाजवादी आंदोलन की आज़ाद भारत में राजनीतिक पार्टी के रूप में नींव डाली गई, तब से बहुत सारे लोग आए और गए। अशोक मेहता जैसी बड़ी शक्तियाँ आई और गई, नारायण दत्त तिवारी, चंद्रशेखर जैसे बड़े लोग आए और गए। ये लोग तो बहुत छोटे हैं, तो जब उनके जाने से धारा नहीं रुकी तो ये इद्दी पिद्दी आते जाते रहते हैं, उनको बुलाने के लिए हम लोग परेशान।
समाजवादी पार्टी में कहा जा रहा है अब दो गुट बन गए अमर सिंह जी के जाने के बाद। एक तरफ हैं रामगोपाल यादव, बृजभूषण तिवारी और मोहन सिंह, दूसरी तरफ है अखिलेश यादव जो सब पे भारी पड़ रहे हैं। इस बात से आप कितना इत्तेफाक रखते हैं?
ये बिल्कुल असत्य है। आज जो भी समाजवादी आंदोलन में लोग हैं वो सभी मुलायम सिंह के पक्षधर हैं, उनके अनुगामी हैं और उनके साथ चलने वाले हैं। न अखिलेश का कोई अपना गुट है और न तो किसी और का जिनका आप नाम ले रही हैं। मैं तो पहली बार इन नामों को सुन रहा हूँ। ये लोग समाजवादी पार्टी में हैं भी कि नहीं हैं।
आपको सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार मिल चुका है। आम लोगों में ये धारणा है कि ऐसे कदावर नेता को पुरस्कार मिलता है जिनका सरकार से संबंध ठीक रहता है। क्या ये धारणा सही है?
सोमनाथ चटर्जी को ये पुरस्कार मिला, इंद्रजीत गुप्ता को ये पुरस्कार मिला, चंद्रशेखर जी को ये पुरस्कार मिला।
आपसे आखिरी सवाल, भारत में समाजवाद अपनी आखिरी सांसें गिन रहा है, इस बात से आप इत्तेफाक रखते हैं?
ये धारा बदलेगी, क्योंकि आज सबसे अधिक जरूरत समाजवादी आंदोलन समता और संपन्नता के सिद्धांत की है और अभी हम एक बहुत बड़ी मीटिंग से आ रहे हैं जहाँ इस तरह के लोग जमा थे और सबकी भूख है कि इस देश संपन्न हो और इसमें समता का समाज स्थापित हो। इसलिए मैं ऐसा समझता हूँ कि इसकी प्रासंगिकता कभी ख़त्म नहीं हो सकती और इसका काफिला आगे बढ़ता रहेगा।
तो सत्ता के गलियारे में आज इतना ही। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी किसी खास शख्सियत से। चलते रहिए मैजिक टीवी के संग। नमस्कार।